नमस्कार, Akhbar Jagat में आपका स्वागत है। इंदौर के एप्पल हॉस्पिटल के अनियमितताओं को लेकर मिली शिकायत को लेकर इंदौर कलेक्टर के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन की टीम ने हॉस्पिटल का दौरा किया, जिसकी जांच में अन्य कई अनियमितताएं भी पाई गई, जिसको लेकर जिला प्रशासन द्वारा कार्रवाई की गई। इस दौरान हॉस्पिटल में बिल संबंधी अनियमितताएं भी पाई गई। साथ ही जांच के दौरान सैंतीस कोविड-19 मरीज भर्ती पाए गए थे। सभी मरीजों के बिल की कॉपी लेकर उनका कंपैरिजन किया गया, जिसमें पता चला यूनिवर्सल प्रोटेक्शन के नाम पर हर मरीज से तीन हजार वसूला जा रहा था। साथ ही पीपीटी किट के नाम पर भी प्रति मरीज से तीन हजार लिए जा रहे थे। वहीं डॉक्टरों की विजिटिंग के लिए हर मरीज से अलग-अलग भुगतान लिया जा रहा था।
की कार्रवाई हुई है, किस तरह की ये कार्रवाई हुई और आखिर ये नौबत क्यों आई?
बेसिकली शिकायत ये थी कि वहाँ बिल में काफ़ी अनियमितता पाई गई थी और शिकायतकर्ता के द्वारा ये बताया गया कि उनके बिल में कुछ राशि ऐसी है जो उनके द्वारा कभी ना तो ऐसा टेस्ट हुआ है और ना ही ऐसे उनको कोई ऐसे प्रोसीजर्स कराए गए हैं। जांच करने पर आकस्मिक निरीक्षण के दौरान ये पाया गया कि सैंतीस मरीज अभी कोविड के वहाँ भर्ती थे। उन सभी मरीजों की इंतरिम बिल्स की कॉपी ली गई और उनका कंपैरिजन वहीं बैठ करके जब किया गया तो देखा गया कि यूनिवर्सल प्रोटेक्शन के नाम पर तीन हज़ार रुपये प्रति मरीज लिया जा रहा है और दूसरा उसमें पीपी किट के नाम पर भी हर मरीज से तीन हज़ार रुपये लिए जा रहे हैं। साथ ही डॉक्टर की विजिटिंग फीस के नाम पर भी अलग अलग मरीज से अलग अलग चार्जेस की गई थी।